हेलो दोस्तों, welcome to this channel incredible success. एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है भारत के लिए। Ramappa temple, telangana का विश्व प्रसिद्ध Ramappa temple को डिक्लेयर कर दिया गया है unesco द्वारा world heritage site. इस मंदिर को काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। अभी तक भारत में 38 world heritage site थे और अब हो गए हैं टोटल 39। ओके फ्रेंड्स, देखिए आप देख सकते हैं यह मंदिर कितना सुंदर है। यहाँ पे आप देख पाओगे ये भव्य मंदिर 800 साल पुराना है। ये रामप्पा मंदिर जो काफ़ी खास है, इसकी डिजाइनिंग कमाल की है दोस्तों। बताया जाता है कि इसकी जो छत है वो ऐसे मटेरियल से बनी है जो पानी में तैरता है। ये कोई ऐसी वैसी बात नहीं है, ये साइंटिफिकली प्रूवन फैक्ट है। आप इस मंदिर की आर्किटेक्चर देखेंगे तो आप फील करेंगे आर्किटेक्चर के हिसाब से one of the most beautiful temple in the world है। और इस बारे में मार्को पोलो ने भी स्टेटमेंट दी है। आप जानते होंगे मार्को पोलो एक फेमस ट्रैवलर थे। इन्होंने कहा था कि the brightest star in the galaxy of temples, शायद ये सबसे ज़्यादा चमकता हुआ तारा होगा अगर दुनिया में सभी टेम्पल्स का गैलेक्सी हो तो। फ्रेंड्स, Ramappa temple एक शिव टेम्पल है। तो आपके मन में सवाल उठ रहे होंगे कि ये इसका नाम रामप्पा क्यों है, क्योंकि ये कोई जगह का नाम तो है नहीं, यह मंदिर शिव मंदिर है, फिर इस मंदिर का नाम रामप्पा क्यों पड़ा? तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि Ramappa temple, Rudreshwar temple Kakatiya dynasty के टाइम पीरियड में बना था और काकतीय डायनेस्टी ये साउथ इंडिया में एक टाइम पर 12 टू 14 सेंचुरी में सबसे स्ट्रॉन्ग डायनेस्टी थी। फ्रेंड्स, काकतीय राजा ने अपने एम्पायर में, काकतीय राजा रुद्रदेव अपने एम्पायर में एक शिव मंदिर बनवाना चाहा और इस मंदिर का काम सौंपा रामप्पा को। जब ये मंदिर तैयार हुआ तो राजा जब इस भव्य मंदिर को देखें तो इस मंदिर को देखकर इतने प्रसन्न हुए कि मंदिर का नाम रामप्पा आर्किटेक्ट के नाम पर रख दिया। और शायद ये भारत का अकेला ऐसा टेम्पल है जिसका नाम उसके आर्किटेक्ट के नाम पर रखा गया है। Okay friends, world heritage site, देखिए अब world heritage site का स्टेटस दिया गया है unesco द्वारा। unesco का full form United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. इसकी स्थापना हुई है 4 नवंबर 1946 में और इसका हेडक्वार्टर है Paris. Okay friends, UNESCO world heritage site choose कैसे करता है? तो इसके लिए काम करती है the world heritage site committee, जिसमें 21 कंट्रीज शामिल हैं और ये परमानेंट नहीं होती है, ये चेंज होते रहती है। देखिए यहाँ पे मैंने अभी जो वर्तमान में 21 देश है उसका नाम लिया है, जो एग्जाम्स के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो फ्रेंड्स ये थे भारत की उनचालीसवीं world heritage site Ramappa temple से रिलेटेड सारी जानकारी। फ्रेंड्स मैं आपको बोलूँगी अगर आपको कभी टाइम मिले या फिर मैं तो कहूँगी टाइम निकाल करके telangana के इस विश्व प्रसिद्ध Ramappa temple को एक बार ज़रूर विजिट करें।
और देखें आप भी कि ये सच में कितना ज़्यादा सुंदर है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं जो एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। unesco का मुख्यालय कहाँ है तथा इसकी स्थापना कब हुई? ऑप्शन है पेरिस 1946, पेरिस 1966, न्यूयॉर्क 1946 और जिनेवा 1946। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पेरिस 1946। unesco का मुख्यालय पेरिस और इसकी स्थापना हुई है 1946। अगला सवाल, भारत के कितने स्थल unesco की विश्व विरासत सूची में शामिल है? तो यह भी मैंने बताया कि उनचालीसवां विश्व विरासत सूची में ramappa temple को शामिल किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला सवाल, रामप्पा मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये भारत के telangana राज्य में स्थित है रामप्पा मंदिर, और telangana का एक ये पहला स्थल है जिसे विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। ओके फ्रेंड्स, अगला सवाल, रामप्पा मंदिर का निर्माण किस राजवंश के द्वारा कराया गया? चोल, प्रतिहार, चालुक्य या काकतीय? तो इस क्वेश्चन का right answer option D Kakatiya dynasty के द्वारा रामप्पा मंदिर का निर्माण कराया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आप लोगों के लिए, इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। भारत का अड़तीसवां विश्व धरोहर स्थल कौन सा है? जयपुर है, नालंदा है, सन टेम्पल या फिर रानी की वाव? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर दें और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करें। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching this video. Take care till the next session. Bye.